Hello friends, A to Z tile Marbal के एक नए video में फिर से आप सबका स्वागत है। friends, इस video में हम बात करेंगे कि सूत क्या होता है। friends, जैसे कि हमने कुछ दिन पहले अपने चैनल पे एक video डाली थी जिसमें friends हमने आपको बताया था कि measurement tape से आप मेजरमेंट कैसे ले सकते हैं। ठीक है friends, और उस video में हमने बात की थी कि friends जो अपना ये measurement tape है इसमें हमने इंच के बारे में एंड सेंटीमीटर, मिलीमीटर और हमने फुट और मीटर के बारे में ही बात किया था, लेकिन हमने किसी प्रकार से जो है friends अपनी सूत के बारे में कोई भी बात नहीं की थी। लेकिन friends हम इस video में जानेंगे कि measurement tape में जो अपना सूत क्या होता है एंड इसमें सूत कहाँ होता है। जैसे कि friends आपने बहुत सारी ऐसी construction लाइंस हो गई, जैसे या कोई सी भी लाइन हो गई जिसमें आपने बहुत जगह सुना होगा कि एक सूत, दो सूत, तीन सूत एक्चुअली क्या होता है, तो इसके ही बारे में friends हम डिस्कस करेंगे। और friends हम और ये भी जानेंगे कि friends एक्चुअली एक इंच में कितने सूत होते हैं, इसके बारे में भी हम आपको चर्चा करेंगे। तो friends video बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है और बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजफुल भी होने वाली है। तो friends video को पूरा देखिएगा तो ये आपको पता चलेगा कि एक्चुअली एक इंच में कितने सूत होते हैं, सूत क्या होता है और हम इसको कैसे जान सकते हैं। तो friends अगर video पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। हाँ तो friends जैसे कि आप जानते हैं कि ये अपना जो है एक measurement tape है जो कि अपना तीन मीटर का है और बहुत आपने भी अपने घरों में ऐसा मेजरमेंट या कहीं भी जो है अपने ऐसा मेजरमेंट देखा ही होगा। friends हम इसको ऐसे ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद friends हम पहले ही जानते हैं कि इसमें इंच और सेंटीमीटर कहाँ होते हैं। friends जैसे कि ऊपर वाली लाइंस देख रहे हैं जो कि ज़्यादा ज़्यादा दूरी के डिस्टेंस पे हैं, इसको friends बोलते हैं अपन इंच। ठीक है friends, एंड जो नीचे वाली लाइंस है जो कि कम दूरी पे है, एक दो तीन चार पाँच जो भी, तो इसको बोलते हैं friends सेंटीमीटर। ठीक है friends, ऊपर वाली लाइंस को अपन बोलते हैं इंच एंड नीचे वाली लाइंस को बोलते हैं सेंटीमीटर। तो friends जैसे कि आप जानते हैं कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी को एक इंच कहा जाता है एंड यहाँ ये अपना जो कॉर्नर हो गया सबसे कोने से और यहाँ तक की दो इंच एंड यहाँ से यहाँ तक का तीन, इसी प्रकार यहाँ से यहाँ तक एक सेंटीमीटर, यहाँ से यहाँ तक दो, यहाँ से यहाँ तक तीन, यहाँ से यहाँ तक चार एंड यहाँ से यहाँ तक पाँच। ठीक है friends, जैसा कि आप जानते हैं कि एक से लेकर दो तक की दूरी को अपन क्या बोलेंगे, एक सेंट एक इंच बोलेंगे friends. ठीक है, और दो से लेकर तीन तक की दूरी को एक सेंटीमीटर बोलेंगे। ठीक है friends, तो friends हम बात कर लेते हैं कि एक्चुअली सूत क्या होता है। तो friends जो अपना ये दो से लेके तीन तक की जो दूरी हो गई वो एक इंच हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब हम बात करते हैं कि एक्चुअली सूत क्या होता है। फ्रेंड्स जो अपना एक इंच हो गया, जैसे कि दो से अपने ये तीन तक की जो दूरी हो गई ये एक इंच हो गया। और फ्रेंड्स इस एक इंच में जो है आठ सूत होते हैं। फ्रेंड्स जैसे कि हम आपको कैमरे के पास करके दिखा देते हैं, देखिए एक इंच में फ्रेंड्स आठ सूत होते हैं। जैसे कि हम आपको बता दें, देखिए ये दो से ये, ये जैसे कि दो और एक दो तीन छोटी छोटी लाइंस दिख रही है आपको, ये एम एम होता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब ये दो से लेके ये तीन छोटी छोटी लाइंस छोड़ने के बाद एक बड़ा लाइन आ रही है, तो इसको बोलेंगे एक सूत। फिर तीन छोटी लाइन छोड़ने के बाद फिर एक बड़ा आ रहा है, तो इसको बोलेंगे दो सूत। फिर तीन छोटी लाइन छोड़ने के बाद एक और बड़ा आ रहा है ये, तो इसको बोलेंगे तीन। एंड फिर छोड़ने के बाद एक और बड़ा आ रहा है, तो इसको बोलेंगे चार। और ये अपना जो है चार सूत हो गया, मतलब ये हो गया अपना आधा इंच। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि एक इंच में आठ सूत होते हैं, तो यहाँ तक की जो दूरी हो गई इसको बोलेंगे आधा इंच। ठीक है फ्रेंड्स, और ये अपना चार सूत भी हो गया। और फिर तीन छोटी लाइन छोड़ने के बाद एक और यहाँ पे आता है, तो इसको बोल देंगे अपन पाँच। एंड फिर तीन छोटी लाइन छोड़ने के बाद एक और बड़ा आता है यहाँ पे एक लाइन, तो इसको बोलेंगे छः सूत। और फिर तीन छोटी लाइन छोड़ने के बाद एक और बड़ा लाइन आता है, तो इसको सात, और तीन छोटी लाइन फिर छोड़ने के बाद अपने तीन पे पहुंच गए तो आठ। तो मतलब फ्रेंड्स एक इंच में टोटल आठ सूत होते हैं। जैसे कि हमने आपको ड्राइंग के सहायता से भी बताएंगे, देखिए हमने ड्राइंग भी डिजाइन किया है कि एक सूत में कितने, एक सॉरी एक इंच में कितने सूत होते हैं। जैसे कि आपको जूम करके दिखा देते हैं फ्रेंड्स, ये देखिए जैसे कि फ्रेंड्स ये अपना हो गया एक इंच। यहाँ मान लीजिए ये अपना पूरा लाइन जो है यहाँ से यहाँ तक एक इंच है, टोटल अपना एक इंच, इसकी दूरी जो है टोटल यहाँ से यहाँ तक की जो पूरी दूरी है एक इंच की है। क्योंकि जैसे कि फ्रेंड्स टोटल अपना एक इंच में जो है आठ सूत होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आठ सूत होते हैं। तो फ्रेंड्स आपको बता दें हम, जैसे कि यहाँ पे ये अपना एक इंच और यहाँ से यहाँ तक, जैसे कि अपना इस छोर से यहाँ तक की एक इंच। ठीक है फ्रेंड्स, टोटल इसकी दूरी जो हो गई एक इंच। तो जैसे कि हमने एक दो तीन छोटी लाइंस तीन हो गई और फिर एक बड़ा डंडा आया, तो इसको बोलेंगे फ्रेंड्स एक सूत। फिर तीन छोटी लाइंस, फिर एक बड़ा डंडा, तो इसको दो सूत, फिर छोटी लाइंस तीन और एक फिर एक आया बड़ा डंडा, तो इसको बोलेंगे तीन सूत। ठीक है फ्रेंड्स, ये एक सूत, दो सूत, तीन सूत, और इसको बोलेंगे फिर तीन छोटी लाइन छोड़ने के बाद एक फिर बड़ा डंडा आता है, तो इसको बोलेंगे अपन चार सूत, और ये चार सूत अपना हो गया मतलब आधा इंच। ठीक है फ्रेंड्स, फिर तीन छोटी लाइन छोड़ने के बाद एक और बड़ा डंडा आता है, इसको पाँच, फिर तीन छोटी लाइन छः, फिर तीन सात, और फिर यहाँ तक पहुंच जाएंगे तो आठ, मतलब टोटल एक इंच में फ्रेंड्स अपने आठ सूत होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ कि आप समझ गए होंगे कि एक्चुअली सूत क्या होता है। और फ्रेंड्स आप मेजरमेंट से भी समझ गए होंगे कि सूत इसमें कहाँ होता है और सूत होता क्या है और एक इंच में टोटल कितने सूत होते हैं। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ कि video आपको पसंद आई होगी। अगर friends video पसंद आया तो एक लाइक से ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद।